Hello and good morning everyone. Welcome to our YouTube channel Avision Institute, a vision for government jobs. Today's session is based on current affairs of twenty-first and twenty-second July two thousand nineteen. तो इस सेशन में हम देख लेंगे ट्वेंटी फर्स्ट और ट्वेंटी सेकेंड जुलाई के current affairs के ऊपर से क्या क्या क्वेश्चंस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। The first question is who has become the India sixty fourth chess grand master? कौन इंडिया का sixty fourth chess grand master बने हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option B, Prithu Gupta. Prithu Gupta जो कि दिल्ली के रहने वाले हैं, वो सिक्सटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं इंडिया का। ग्रैंड मास्टर बनने का जो लैंडमार्क होता है, जो एक क्राइटेरिया होता है कि two thousand five hundred points चाहिए, वो उस पॉइंट को क्रॉस कर चुके हैं। कहाँ पे? जो पोर्तुगीज लीग हुआ था टू थाउजेंड नाइनटीन, वहाँ पे जो फिफ्थ राउंड था, फिफ्थ राउंड में उन्होंने I am लेव यानकेलेविच को हरा के ये two thousand five hundred marks cross कर चुके हैं वो। प्रीतु गुप्ता जो कि नाइन नौ साल के उम्र से चेस खेलना स्टार्ट किए थे, वो उनका अभी एज है fifteen years four month and ten days, और इतने कम उम्र में वो अभी ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। The second question is who has been appointed as the next Indian ambassador to Israel? Israel में जो इंडियन एम्बेसडर है उनके उस पोस्ट के लिए कौन अभी अपॉइंट हो रहे हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option C, Sanjeev Kumar Singla. Senior diplomat Sanjeev Kumar Singla has been appointed as the next Indian ambassador to Israel, the Ministry of External Affairs said on Friday. Friday को हमारे जो Ministry of External Affairs है उन्होंने ये डिक्लेयर किया है संजीव कुमार सिंगला संजीव कुमार सिंह सिंगला अभी इसराइल के इसराइल पे नेक्स्ट इंडियन एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट हो रहे हैं। संजीव कुमार सिंगला जो कि नाइनटीन नाइंटी सेवन बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर थे, वो इतने दिनों तक कहाँ काम कर रहे थे? वो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर नरेंद्र मोदी, उनके प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में काम कर रहे थे, जिस पोस्ट पे वो अपॉइंट हुए थे दो हज़ार चौदह में। और अभी हमारे जो इसराइल के इंडियन एम्बेसडर थे पवन कपूर, जो कि अपॉइंट हुए थे दो हज़ार सोलह में, वो उनको रिप्लेस करके नेक्स्ट इंडियन एम्बेसडर बनेंगे इसराइल के। The third question is which city of Chhattisgarh has started garbage cafe scheme? Chhattisgarh के कौन से शहर ने एक स्कीम स्टार्ट किया है जिसका नाम है गार्बेज कैफे स्कीम? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, अंबिकापुर। अंबिकापुर जो कि अंबिकापुर जो कि छत्तीसगढ़ में है, उन्होंने क्या किया है, उस शहर की म्यूनिसिपैलिटी ने एक स्कीम लॉन्च किया है जिसका नाम है गार्बेज कैफे स्कीम। इस स्कीम के दौरान क्या होने जा रहा है कि जो मैनेजमेंट है वेस्टेज का, ये मैनेजमेंट बहुत अच्छे तरीके से होने वाला है। अंडर this programme, इस प्रोग्राम के अंडर क्या होने वाला है कि अगर कोई एक किलो प्लास्टिक का जो वेस्टेज है वो इस कैफे में लाएगा, जो कि गार्बेज कैफे है, यहाँ पे लाएगा, तो जो कैफे का कैफे है वो उनको एक फुल मील ऑफर करेगा। और अगर कोई पाँच सौ ग्राम का प्लास्टिक वेस्टेज यहाँ पे लाएगा तो कैफे कैफे की तरफ से उनको ब्रेकफास्ट दिया जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। The fourth question is who has been appointed as private secretary to Prime Minister Narendra Modi? हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी, उनके प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में कौन अपॉइंट होने जा रहे हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option B, Vivek Kumar.
Indian forest service officer Vivek Kumar हमारे जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उनके प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में अपॉइंट होने जा रहे हैं। ये जो हमारे जो appointment committee of the cabinet है, जो उन जो कि प्राइम मिनिस्टर खुद लीड करते हैं, उन्होंने ये जो असाइनमेंट, नया असाइनमेंट है विवेक कुमार का, वो क्लियर किया है। विवेक कुमार अभी करेंटली कहाँ पे काम कर रहे हैं? वो अभी प्राइम मिनिस्टर के ही ऑफिस में एज ए डायरेक्टर के रूप में काम कर रहे हैं और अभी कुछ दिनों के अंदर वो प्राइम मिनिस्टर के प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में काम करने वाले हैं। The fifth question is who is the author of the book Kargil untold stories from the war. जो एक बुक है Kargil untold stories from the war, ये बुक किसने लिखा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is Rachna Bisht Rawat. Kargil युद्ध का, कारगिल में जो लड़ाई हुआ था नाइनटीन नाइंटी नाइन में, उसका जो ट्वेंटिएथ एनिवर्सरी था, उस एनिवर्सरी में एक बुक पब्लिश हुआ था जिसका नाम था Kargil the untold stories of the war. ये बुक हमें क्या बताता है? ये बुक हमें बताता है कि हमारे जो ब्रेवेस्ट सोल्जर्स थे उनका जो फाइट था, इस फाइट का कहानी। इस इस बुक को कैसे लिखा है उन्होंने? जो रचना बिष्ट रावत है उन्होंने क्या किया था, जो कारगिल वार के सर्वाइवर थे और जो मार्टिस के फैमिलीज थे उनके इंटरव्यू लिया था। उसी इंटरव्यू के ऊपर बेस करके उन्होंने ये बुक लिखा है। बोला जा रहा है कि ये बुक हम लोगों को हिमालय हिमालयस के उन माउंटेन्स पर लेके जाएगा जहाँ पे हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा खून खराबी वाला लड़ाई लड़ा गया था। Moving on to the next question, the sixth question is which country has been removed by United States from the F thirty five fighter jet program? United States का जो F thirty five fighter jet program है, इस प्रोग्राम से कौन से कौन से कंट्री को यू एस ने निकाल दिया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option E, Turkey. United States ने ये बोला है कि वो एफ थर्टी फाइव जो फाइटर जेट प्रोग्राम है, प्रोग्राम से टर्की को निकाल रहे हैं। किस कारण से टर्की को निकाल रहे हैं? क्योंकि टर्की रिसेंटली एक Russian missile Russian missile defence system import किए हैं अपने कंट्री में रशिया से। तो यू एस यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से ये बोला गया है कि F thirty five can not coexist with a Russian intelligence intelligence collection platform that will be used to learn about its advance capabilities. Russian intelligence जो प्लेटफॉर्म है उसके साथ ये जो F thirty five fighter jet program है वो कोएग्जिस्ट नहीं कर सकता। इसके कारण टर्की को इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। The seventh question is who has been nominated for the International Association of Athletics Federations veteran pin. International Association of Athletics Federation के वेटरन पिन के रूप में किन को नॉमिनेट किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option C, P T Usha. India's track and field legend P T Usha has been nominated for the International Association of Athletics Federation's Veteran Pin for her outstanding service to the sports. P T Usha जो कि इंडियन ट्रैक एंड फील्ड के लेजेंड माना जाता है जिनको, उनको International Association of Athletics Federation के वेटरन पिन के रूप में नॉमिनेट किया गया है फॉर उनका जो आउटस्टैंडिंग सर्विस है स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स के लिए उसके दौरान।
Usha is one of the greatest sprinter to have come out of India and is often called Queen of Track and Field. उनको Queen of Track and Field के नाम से जाना जाता था, जो कि वो इंडिया से है। उन्होंने पांच गोल्ड मेडल जीता था। कौन कौन से इवेंट में जीता था उन्होंने? Hundred metre, two hundred metre, four hundred metre, four hundred metre hurdles and the four into four hundred metre relay में। Besides the bronze in the nineteen eighty-five Asian Games which were held in Jakarta. nineteen eighty-five Asian Games जो कि जकार्ता में हुआ था, उस एशियन गेम्स में पीटी उषा ने पांच गोल्ड मेडल और एक ब्रॉन्ज मेडल जीता था। पांच गोल्ड मेडल कौन कौन से कैटेगरी में जीता था, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, hundred metre, two hundred metre, four hundred metre, four hundred metre hurdles and the four into four hundred metre relay race. The eighth question is which zoological society has launched world first fifty million rhino impact bonds? कौन से जूलॉजिकल सोसाइटी ने वर्ल्ड का first fifty million rhino impact bond launch किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is London Zoological Society. The fifty million rhino impact bonds will be the world's first financial instrument working towards the conservation of a species at a risk of extinction. जो राइनो है वो अभी एक्सटिंक्शन के एक्सटिंक्शन के रिस्क देखा जा रहा है राइनोस के ऊपर। तो ये जो fifty million rhino impact bond है ये दुनिया का पहला बॉन्ड होगा जो कि किसी आ, किसी एनिमल किसी स्पेसीज के एक्सटिंक्शन को रोकने के लिए और उसका कंजर्वेशन के लिए काम करेगा। The bond expected to launch in the first quarter of two thousand twenty looks to boost the black rhino population by ten percent globally. ये जो बॉन्ड है ये कब लॉन्च होने वाला है? कब लॉन्च होने वाला है? दो हज़ार बीस के फर्स्ट क्वार्टर में। और इसका टारगेट क्या होगा? जो ब्लैक राइनो है इसका जो पॉपुलेशन है उसको ten percent globally ten percent increase करने का। The ninth question is International Police Expo two thousand nineteen was organised in which city? जो इंटरनेशनल पुलिस एक्सपो है दो हज़ार उन्नीस का वो कौन से शहर में होने वाला है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option C, New Delhi. पहले हम ये देख लेते हैं कि इंटरनेशनल पुलिस एक्सपो होता क्या है। International Police Expo is the only exhibition which is focused and an interactive platform where the police and other forces representatives of different nations and equipment suppliers can meet and discuss their business opportunities related to forces fitness, training, projection and rescue equipments. क्या बोला जा रहा है, ये एक एकमात्र एक ऐसा एग्जीबिशन है जहां पे डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से जो पुलिस और पुलिस और फोर्सेस रिप्रेजेंटेटिव है वो मीट कर सकते हैं और डिस्कस कर सकते हैं किसका कहां पे अपना जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, बिजनेस अपॉर्चुनिटी किससे रिलेटेड, फोर्सेस के जो फिटनेस है, ट्रेनिंग है, प्रोटेक्शन है और जो रेस्क्यू इक्विपमेंट्स है इसके ऊपर। पार्टिसिपेंट्स पार्टिसिपेंट्स जो यहाँ पे गैदर होते हैं वो नॉट सिर्फ अपना नॉलेज ही नहीं एक्सचेंज करते, वो कि उस नॉलेज के साथ साथ अपना जो टेक्नोलॉजी है, सॉल्यूशन है और फ्यूचर बिजनेस में जो पार्टनरशिप्स है इसके बारे में भी डिस्कस करते हैं और इसके बारे में भी अपना अपना ओपिनियन एक्सचेंज करते हैं एक दूसरे के साथ। The last question is which English cricketer has been nominated for the New Zealander of the year award? कौन से इंग्लिश क्रिकेटर को New Zealander of the year award के लिए नॉमिनेट किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option B, Ben Stokes.
बेन स्टोक्स, जिनका इंग्लैंड को वर्ल्ड कप जिताने में, न्यूजीलैंड को हरा के वर्ल्ड कप जिताने में एक बहुत बहुत बड़ा भूमिका था, उनको New Zealander cricket New Zealander of the year award के रू अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है, जिस अवार्ड के लिए न्यूजीलैंड का जो कैप्टन है केन विलियमसन वो भी नॉमिनेटेड है। लेकिन स्टोक्स को क्यों इस अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया? क्योंकि बेन स्टोक्स का जन्म न्यूजीलैंड में ही हुआ था। उनका जब उम्र था ट्वेल्व ईयर्स तब वो अपने फैमिली के साथ इंग्लैंड इंग्लैंड पे मूव कर चुके थे। बेन स्टोक्स के फादर जेरार्ड वो न्यूजीलैंड के लिए रग्बी लीग में खेलते थे और इंग्लैंड में आके कोचिंग करवाते थे बाद में। स्टोक्स जबकि उनके फैमिली, उनके जो पेरेंट्स थे जेरार्ड और डे, डेब, जो कि रिटर्न कर चुके थे न्यूजीलैंड में, और रिटर्न करके कहाँ रहते हैं, न्यूजीलैंड का तो साउथ आइलैंड सिटी है क्राइस्ट चर्च, वहाँ पे रहते हैं। लेकिन स्टोक्स रिटर्न नहीं किए, वो इंग्लैंड में ही रह गए। तो आज का जो सेशन था वो यहीं पे ख़त्म होता है। उम्मीद है ये सेशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपको ये सेशन हेल्पफुल लगे तो ये, इस वीडियो को एक लाइक कर देना और अपने सारे दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे कुछ नए current affairs के क्वेश्चन के साथ एक नए सेशन में। तब तक के लिए thank you and have a good day.